जय श्री राम, जय जिनेंद्र, मैं सबसे पहले डाक्टर गुमाश्ता और उनकी टीम को धेनेवाद दिना चाहूंगा, जिन्होंने मुझे इस इंटरनेशनल कांफरेंस में अपना शोध पत्र प्रस्त करने के लिए आमनत्रित किया. मैं भागेशाली था कि पिछली वर्ल्ड रामाण कांफरेंस जो चार वर्ष पूर यहां हुई थी, उसमें भी, on a lighter side I could say that I got a wild card entry, और मैंने उसमें राम, रामायन और आफरिका पर अपना शोध पत्र प्रस्तुत किया था, और एक नई दिशा, हरी अनन्त, हरी कथा अनन्त के रूप में, ओडियन्स के सामने प्रस्तुत कि थी. आज पुना एक नया शोध पत्र लेकर आया हूँ, और मेरे शोध पत्र का नाम है रामायन इन श्रमन परंपरा, मैं हिंदी और अंग्रेजी दौनों में बोलूँगा, श्रमन परंपरा में, श्रमन, who labors, toils, or exerts themselves, for some higher religious purposes, also a seeker, one who performs acts of austerity and ascetic, एक ऐसा व्यक्ति जो श्रम करता है, जो कुछ खोज रहा है, जो acts of austerity, जो तपस्या कर रहा है, और उसको फल्सरूप, इस समय भारतोरश में, महान जैन संत आचार विद्या सागर का चित्र, यहां मैंने प्रस्तुत किया है, उनके आशीरवात से ही, हम आज ये शोध पत्र यहां आपके सामने प्रस्तुत करने को उपस्थित हुए है, जैन परंपरा में, श्रमण परंपरा में, बुधिस्ट और जैन दोनों परंपराएं आती है, कल के कुछ शोध पत्रों में, बहुत सारी बुधिस्ट परंपरा से आई, रामायन का जिक्र हुआ था, मैं भी उन बहुत सारे लोगों को जानकर आश्यर होगा कि जैन परमपरा में भी हम प्रति दिन राम और लक्षमन की वंदना करते हैं किसे भी पूजन के आरंब में त्रेशट शलाका के विशिस्ट पूर्शों का वंदन जैन परमपरा में प्रति दिन हम अंगलाश्टक में करते हैं जिन में राम और लक्षमन भी आते हैं जैन धर्म की महासतियों में सबसे पहले महासती सीता का नाम आता है और उसके बाद महासती अंजना का नाम आता है जो बजरंग बली हनमान जी की माता जी थी इन बुद्धिजम रामायन इस काल्ड दसरजातक कल्वीश की चर्चा हुई थी एन रामा इस काल्ड रामपंडित लक्षमन इस काल्ड प्रिंस लखन जैन परंपरा में आज तक 600 बीसी से लेकर लगभग 250 रामायन लिखी गई हैं जिन में प्राक्रत में 25, संस्कृत 71, अपब्रहंच 22, हिंदी 82, कर्नड 17, कमिल 2, गुजराती 4, मराथी 3, उर्दू 2, इंगलिश 3 और कुछ ऐसे डायलेक्ट हिंदी भाशा के इन सब के बारे में बात करना तो समय की सीमा में संभव नहीं है मगर मैं कुछ विशिस्ट रामायनों की बात करूँगा जो आपको जानने के लिए योग हैं और उनमें हम जबलपूर से रामायन का कितना विशिस्ट संबंध है मैं उसकी बात भी करूँगा 607 A.D. the first Ramayana was written in Jain Parampara by Acharya Kirtidhar in Sanskrit 643 A.D. to 683 A.D. Acharya Ravishen wrote a Ramayana called Padma Purana in Sanskrit between 644 A.D. and 77 A.D. 77 A.D. आचार Vimal Suri wrote पौम चरियू in Prakra कल के प्राउचन में माराज मुक्तानन्द जी ने इस ग्रंथ की कोमेंशन किया था कि Jain Parampara में पौम चरियू नाम का ग्रंथ लिखा गया है जो रामकता ही है पोईट स्वेंभू ने 677 A.D. to 783 A.D. के बीच में एक पौउंचरे लिखा अपब्रंच में देन 13th century आचारे कुमुद एंड नागेचंद्र जिनने पंप भी कहा जाता है उन्होंने कन्नड में कुमुदेंदू रामायन लिखी देन 1439 A.D. पोईट राइदू हम लोग यहां बहुत परचित हैं से पोईट राइदू ने पदम पुराण अपब्रंच में लिखा 1597 A.D. आचारे चंदर कीर्थी ने पदम पुराण अपब्रंच में लिखा 177 A.D. इसके यह जो साथ गरंथों का मैंने अभी नाम लिया यह सारे साथ गरंथ ताल पत्रों पर लिखे गए जो आज भी विश्व धरोहर के रूप में भारत के अनेक शोध संस्थानों मैं सुरक्षित हैं इन्हें अलग-अलग भाशाओं में ट्रांस्लेट किया गया है और उन ट्रांसलेशन के बारे मैं आगे बाद करूंगा दक्षिन में हमारे बहुत से शास्त्र बंडार हैं इन दोर में पटना के पास आरा में ऐसे बहुत से शोद और हस्तिनापुर यहां हमारे बहुत शोद बंडार हैं जहां यह ग्रंद सुरक्षित हैं आज भी इनने देखा जा सकता है पढ़ा जा सकता है 1770 A.D. पंडित दौलत राम इन्होंने पद्व पुराण को हिंदी में लिखा 18-19 सेंचुरी में मुनिकेश राज ने राम यशो रसायन रास ये बड़ा विशिष्ट ग्रंथ है इसे राजस्थानी ब्रज भाष्षा में लिखा इसके बाद बहुत से जैन पुराण हैं जिन में रामायन को या रामायन के को छोटा करके और दूसरे गन्तों के अंदर जैसे हमें राम कथा शिर्मत भागवतम में भी मिलती है और अभी हमारे पूर्वी स्पीकर ने भी बताया कि महाभारत में भी तो ऐसे ही समचिप्त रूप में जहां राम का चरित्र मिलता है उसमें आचारे गुण भद्रने उत्तर पुनान संस्कृत आचारे पुष्बदन्त महापुरान अपभरंश आचारे हेम चंद्र अब इन में से कुछ रामायन की मैं समय को देखते हुए चर्चा करना चाहूंगा पहला ग्रंट जो मैंने चूस किया है राम यस्टो रसायन रास यह राजिस्थानी ब्रज भाषा में लिखा गया है इसकी स्टाइल मारवाडी है राइटर मुनिकेश राज यह ताड़ पत्र पर अठारवी और उन्नीसवी सेंचुरी के बीच लिखा गया जो इंडियन विक्रम सम्मत 1683 आता है इसके चार वाल्यूम है जैपूर के इसको एक आर्ट पेपर डिमाई साइज 4 में 118 पेज में 223 कलरड राजस्थानी मिनियेचर पेंटिंग के साथ री प्रिंट किया गया है इसके एडिटर थे डॉक्टर ज्योती प्रसाद जैन जो एक माने हिस्टोरियन थे प्रोलोग इसका डॉक्टर राय आनंद कृष्ण एक्स डिरेक्टर भारत कला भवन काशी हिंदू यूनिवरस्टी ने लिखा इस पर जो मिनियेचर पेंटिंग के कमेंट्स थे वो जाने माने चितरकार एम फुसेन ने लिखे ये बुक डेडिकेट हुई डाक्टर हर्मन जैकोबी को जो एक वेल नोन जर्मन स्कॉलर जैनि प्रेजिनेंट डाक्टर शंकर द्याल शर्मा ने 6 अप्रेल 1991 को किया और इसकी ओरिजिनल मैनिस्क्रिप्ट जो तालपत पर है अभी भी सुरक्षित है और उसे जैन सिद्धान भवन आरा बिहार में देखा जा सकता है ये इसको पर एक कमेंटरी आई थी ये मुझे पिछल परपन हुआ था तो ये चित्र उसके लिए है पद्मपुरान दूसरा ग्रंथ ओरिजनली रिटन इन संस्कृत बायाचार रविशें ताड़ पत्र पर 643 AD to 683 AD ये हिंदी में टांसलेट हुआ एक बहुत प्रसिद्ध जैन विद्ध्वान पंडित पन्नालाल जैन जो हमार सागर मदप्रदेश के थे और उन्होंने इसे 1958 में किया और भारती ज्यानपीट ने इसे प्रकाशित किया उसके कुछ चित्र में आपको यहां दे रहा हूं और ये उसका मुख प्रश्ट है इसमें जो आप देख रहे हैं ये संस्कृत में लिखा हुआ है और ये ताड़ पत्र का चित्र है जो यहां इसके मुख प्रश्ट पर आया हुआ देक्स शोन उन कवर इसन संस्कृत रिटन उन ताड़ पत्र विच कुट बी सीन अट जैन तीर्थ जैन बद्री नियर महसुरू करनाटका इंडिया तीसरी रामायन जो मनें चूस की इसका ओरिजिनल टेक् 2001 और इसके पब्लिशर थे श्री रत्न सागर प्रकाशन ने धी इंदौर MP इसके कुछ चित्र है यह इसका मुख प्रश्ट का चित्र है क्रिशस्ट शलाका पूरुस जैन रामायन सीता हरन का द्रश दिखाया गया है फिर आती है जैन राम कथा ओरिजिनल रिटन उन कर्स और इसमें 118 पेज हैं दो वाल्यूम है उसका मुख प्रश दिया हुआ है अब हम आते हैं हमारे शेहर का रामायन से कितना अटूट संबंध है यह पद्मपुरान आचार रविशेहन का दिस ट्रांसलेशन वस डान जबलपूर बाइड़क्टर प्रभा जैन इन 2006 पब नायक परिवार जिनके डक्टर डेनी नायक और उनकी श्रीमती जी डक्टर सुराज नायक यह होपस्थित हैं इनके अटूट समर्पन के कारण यह विलुप्त रामायन आज आपके सामने हैं मेरी मातर श्री भी हाल में है वो रोज इसका अधियन करती हैं बच्पन से मैंने इसे सेकलों बार पढ़ा है और यह शायद राम जी की करपा थी कि मैं अचानक डक्टर मंगल से उस समय वो जीवित थे अचानक मिलता हूं और यही चर्चा होती है जैसे कि राम जी थाट दे रहे थी दिमाग में कि यही बात मुझे वो मुझे नहीं जानते थे मगर दिराम जी कुछ करना चाहते हैं तो वो अपने बंदों को ढूड़े लेते हैं तो मैं दिखाऊंगा आपको तो इसके लेंगव एक मात्र विश्यू की एक मात्र बुंदेली में लिखी हुई रामायन हमारे जबलपुर की है इसके टेक्स में दोहा और चौपाईज है इसके चार वाल्यूम है मैं भी आपको दिखाऊंगा यहां पर करीबन 3000 से ज्यादा वर्सिज हैं यह लाल्टैन की रोशने में लिखे गई फौरा बजार में जो हमारा लाल्टैन का जैन मंदिर है उसके परकुटा में नायक जी रहते थे और उन्होंने अपनी आँखों पर ध्यान न देते हुए भी पहला वाल्यूम छे साल में लिखा और उसके बाद चार वाल्यूम और पूरे किये 51 52 में यह पहली बार पब्लिश हुई इसका पब्लिकेशन लोकल ही गांधी गंज के एक छोटे से प्रैस में हुआ इसका एबरिज वर्शन मैंने 2011 में जब राम जी की करप हुई थी और डक्टर मंगल नायक ने कहा कि कुछ करना है तो यह चारों वाल्यूम आप देखिए यह डक्टर साब को मैंने जब दिखाया डक्टर गुमाष्टा को बहुत प्रिशन हुए और उन्होंने चित्र लिया था जो आपके सामने प्रस्तों यह चारों बुक्स करना बंद किया यह पास्डवे फ्यू यर्स अगो तब मैं उनको पढ़के सुनाता था यह यह ऐसा विचार किया कि इन चारों ग्रंथों को फिर से पब्लिश किया जाए आजकल पढ़ने की रुची लोगों में कम हो गई है सोचा यह 3000 वर्सिस कौन पढ़ेगा कैसे होगा तब डक्टर स्वराज ने मुझसे कहा कि आप इसका एक अब्रिज वर्शन क्योंकि सुन्दर कांड जैसा जैन रामायंड में नहीं है मगर आइडिया में समझ गया कि फूरी रामायंड के मुख्य कथा को क्योंकि बहुत सारी घटनाएं इदर उदर बदलती हैं जैन आख् स्टोरी है उसके इन चार भागों को मैंने इखटा करकर भाग एक से लेके भाग चार तक उसकी ओरिजिनली टीक को पूर्ण तह सुरक्षित रखते हुए क्योंकि हम अपनी तरफ से कुछ नहीं मिला सकते थे ओरिजिनल वर्सिस को करके यह एबरिज वर्शन 2000 हुआ डक्ट इसका एक audio CD भी हमने बनाया है और इसे वीडियो पर आलेड़ी YouTube में इसका वीडियो संकर यूट्यूब पर अपलोड है आप इससे सुनिए काई ड्राइव करते हुए आप इसको सुनिए आपको बहुत आनंद आएगा बुंदेली भाशा जो हमारी मातर भाशा है यहां बह दूसरी रामायन चूपकी मैं श्रमन परंबरा की बात कर रहा हूं इसलिए मेरे उचित है कि मैं जैन रामायन के अलावा जो बुद्धिस्ट एरिया है वहां कौन-कौन सी रामायन प्रचली थे उन कंट्रीज में तिबती रामायन, खोतानी रामायन, रामायन, ककविन इन रामकेली इन जावा, फरलक्फरा हमने इसका प्रजेंटेशन कल सुबह सुना था, लाओस, यामाजिद्धा, मैनमार, रामकेर, कंबोडिया, रामाकियन, थाइलेंड, सेरी राम, मलाया, दश्रत जातक, ये बुद्धिस परंबरा में नाम है, ये पाली में लिखी गई है सेंचुरी में, अनामकम जातकम, इस्टोरी अव रामा, ट्रांसलेटेट इन चाइनीज लेंगविज, बाइ कैंग सेंग हू, अंडर दा नेम लियूलेशी किंग, विच इस्टिल अवेलबल, और उसका एक्चित्र आपके सामने है, जैसिया राम, मैंने अपने निर्धारि आपने इस चीज को सुना, और जाना, कि हम भी उतने ही राम के प्रती समर्पित हैं, जितनी पूरी दुनिया में, हरी अनन्त, हरी कथा अनन्त, धन्यवाद,